हाँ जी, सारा बयान राम राम। मैं आपके साथ राजेंद्र प्रसाद बबलू खोकर। Prime minister narendra modi साहब ने अभी पार्लियामेंट में एक स्पीच में बोला था, अविश्वास प्रस्ताव के दौरान सत्ताईसवां अविश्वास प्रस्ताव था कि इंदिरा गांधी ने Mizoram में बम बरसाए। वायुसेना ने नौ दिन कंटिन्यू, एक दिन नहीं नौ दिन कंटिन्यू बम बरसाए आइजोल पे। तो हम पूरी कहानी समझेंगे कि आइजोल में क्यों बम बरसे और नॉर्थ मिजो नेशनल फ्रंट्स क्या है, Laldenga के बारे में भी पढ़ेंगे और फिर मिजो अकॉर्ड भी पढ़ेंगे, मिजो अकॉर्ड थोड़ा बहुत कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन भी देखेंगे, Mizoram के लिए स्पेशल चीजें क्या क्या है, ये जानने की कोशिश करेंगे कि UPSC में हम क्या लिख सकते हैं। है उन तथाकथित टीचरों को छोड़ते हुए जो मक्कड़ जाल शब्द यूज करते हैं, मैं उनकी तरह ना हूं, मैं थोड़ा बहुत अलग थोड़ा कंटेंट की बात करेंगे, हम फालतू की चीजों पर ध्यान नहीं देंगे। अब देखो Prime Minister narendra modi साहब की स्पीच को ध्यान देखो, आपने देखी होगी, सुनी भी होगी, नहीं सुनी तो मैं, मैं पढ़ देता हूं कि मार्च उन्नीस सौ छियासठ को कांग्रेस ने Mizoram में ऐसा लोगों पर बम बरसवाए, वायुसेना से हमला कराया जैसे किसी दुश्मन देश पे करवाते हैं। क्या Mizoram के लोग भारतीय नागरिक नहीं थे? यहाँ के निर्दोष नागरिकों पे कांग्रेस ने हमला करवाया। आज भी पांच मार्च को पूरा Mizoram शोक दिवस मनाता है। कांग्रेस ने सच को छिपाया भी और कभी भी वहां के लोगों के घावों को भरने का की कोशिश नहीं की। उस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। तो पांच मार्च उन्नीस सौ छियासठ को सुबह का टाइम था ग्यारह बज के तीस मिनट के आसपास, वायुसेना के चार प्लेन ने आइजोल पे कंटिन्यू बम बरसाए नौ दिन तक। अब Mizoram के लोग पहाड़ों में जाकर छुपने को मजबूर हो गए, जैसे किसी दुश्मन देश पे भारतीय वायुसेना आक्रमण कर रही है। इस घटना का जिक्र आज सत्तावन साल बाद में, सत्तावन साल बाद में पार्लियामेंट में इस घटना का जिक्र हुआ है। अब ये वायुसेना के विमानों ने किया, चार नौ दिन तक चला, चार विमान थे फाइटर जेट, बम वगैरह गिराया गया। इस कहानी को हम समझते हैं, उससे पहले थोड़ा बैकग्राउंड जानने की जरूरत है कि Mizoram में ऐसा क्या था कि वहां पे बम बरसाया गया। देखो उन्नीस सौ छियासठ से पहले मैं थोड़ा बैक जाना चाहता हूं, छह साल बैक, उन्नीस सौ साठ की बात करते हैं, उन्नीस सौ साठ की, ठीक। उन्नीस सौ साठ में Mizoram अलग नहीं था, Mizoram असम का ही पार्ट था। असम एक राज्य था, केवल मणिपुर और त्रिपुरा को छोड़ दो, ये दोनों क्या थी, यूटी, यूनियन टेरिटरी, मतलब केंद्र शासित प्रदेश थे ये दो, और ये पूरा का पूरा क्या था, Mizoram था। Mizoram सहित क्या था, असम था। किसका भाग थे, असम के पार्ट थे। और ऊपर क्या था, नेफा था, अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया क्या था, नेफा था। अब असम ने क्या किया, उन्नीस सौ साठ में ऑफिशियल भाषा अपनी असमिया कर दी, असमी लैंग्वेज कर दी। तो मिजो हिल्स के लोग थे, यहां मिजो हिल्स से देखो पटकई बूम, नागा हिल, ये मिजो हिल। तो जो Mizoram के लोग थे उन्होंने विरोध किया कि असमिया भाषा हमें नहीं आती, आपने ऑफिशियल भाषा कर दी, ये गलत है। मिजो लोगों ने इसका विरोध किया। इस विरोध के साथ साथ मिजो लोगों ने सशस्त्र विरोध भी शुरू कर दिया। अब उन्होंने बटालियन बनाई। अब जितने भी जो बटालियन में लोग थे, जो मिजो भाषी लोग थे, जो पुलिस वगैरह में थे, उन्होंने सबने छोड़ के अपने जॉब वगैरह छोड़ के MNF में शामिल हो गए। MNF क्या है, mizo national front. देखो MNF मतलब एम का मतलब mizo national front, ये लोग सारे इसमें शामिल हो जाते हैं, हैं? अब लोगों में इतनी नाराजगी बढ़ गई, उन्होंने शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन करना छोड़ के हिंसा पे उतारू हो गए थे। कब की बात है? 1960 की। अब एक तो व्यू है एक भाषा का, एक दूसरा व्यू और है जिसको जानने की कोशिश करना है आपको, डिजास्टर मैनेजमेंट में भी काम आएगा कि डिजास्टर मैनेजमेंट में आप इस Mizoram की घटना को आप बता सकते हो क्या था। देखो हम देखते हैं कि नॉर्थ ईस्ट की तरफ जैसे व्यू आता है तो हमारा सबसे पहले जाता है कि हाँ यहाँ वहां बांस बहुत होते हैं। बांस नॉर्थ ईस्ट के लिए वरदान भी है तो एक अभिशाप भी है। वो अभिशाप 40 साल में दिखता है, 40 या 50 साल के आसपास वो अभिशाप निकल के बाहर आता है। अभिशाप क्या है? बांस की एक प्रजाति है, जो बांस है उसकी एक प्रजाति है मेलकोना, कौन? मेलकोना बेसीफेरा। ये बांस की एक प्रजाति है मेलकोना बेसीफेरा, जिसमें पचास, चालीस से 50 साल के गैप के बीच में फूल लगते हैं, और फूल इतने लगते हैं कि उस समय जो चूहे होते हैं उन पहाड़ियों में, वो फूल, चूहे इन फूल को खाते हैं, प्रोटीन युक्त होते हैं और उनकी प्रजनन शक्ति बढ़ जाती है चूहों की, और उस समय चूहों की क्या आ जाती है? बाढ़ सी आ जाती है। अब जब ये फूल खत्म हो जाते हैं तब चूहा खाएगा क्या? तो चूहा क्या करता है, इन पहाड़ों को छोड़ के, जो पहाड़ी एरिया है उस पहाड़ी एरिया को छोड़ के गांवों की तरफ दौड़ता है। गांवों में जितनी भी फसलें होती है खेत में चावल वूल की, उन फसलों को खा के नाश कर देता है। तो अब क्या पड़ जाता है? अकाल पड़ जाता है। उसी समय उन्नीस सौ, कब की बात कर रहा हूं मैं, उन्नीस सौ उनसाठ की ये अकाल आया। अब इसको mizo national front, अब उसी समय mizo national front ने इसी अकाल से प्रभावित होकर, ये अकाल ही एक, एक तो भाषा एक ही अकाल, इन दोनों की वजह से mizo national front ने विद्रोह किया था और छह साल सात साल बाद में बम गिराए गए थे। उन्नीस सौ सत्तासी में फिर Mizoram एक अलग राज्य बनता है। वो पूरी की पूरी कहानी इस इन चूहों से शुरू होती है। तो आपसे पूछे ये फूल लगते हैं, फूल मेसुलना बे, बेसीफोरा आपसे पूछे पूछे तो क्या बताओ, मेल को ना बेसीफेरा क्या है? बांस की प्रजाति का नाम है जिसमें फूल लगते हैं, उन फूलों की वजह से चूहों में प्रजनन शक्ति बढ़ जाती है और जब फूल खत्म हो जाते हैं वो पहाड़ों से निकल के गांवों की तरफ बढ़ते हैं, फसलें खा जाते हैं, अकाल आ जाता है। ठीक है, अब ये हुआ उन्नीस सौ उनसाठ में। ठीक, अब ये उन्नीस सौ उनसाठ में हुआ तो ये 40-50 साल के बीच में, जैसे अभी भी आया था 2006 में, तो 2006 में सरकार ने टैकल कर लिया था, आर्मी वगैरह भी लगी, हल्दी वगैरह लगाई गई। अब ये देखो मिजो हिल है, देखो ये देखो पूरा वाला एरिया, चूहे वगैरह निकल के गांव की तरफ आने लगे। उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनसाठ की बात है। ये घटना इतनी घटी कि वहां पे अकाल पड़ गया। जैसे ही अकाल पड़ता है उसी समय एक नाव निकल के आता है, Laldenga.
Laldenga Mizoram के लोगों के लिए एक भगवान के रूप में प्रकट होते हैं। आज भी Laldenga गॉडफादर है Mizoram के। Laldenga के बारे में आप जानने की कोशिश करना, विकिपीडिया पे पढ़ना या फिर न्यूज में पढ़ना। Laldenga किसान पुत्र थे। हिंदुस्तान में जितनी भी क्रांतियां वो अधिकतर किसान पुत्र, भगत सिंह भी किसान पुत्र, हम सब किसान के बेटे हैं। लगभग हिंदुस्तान की 90% पॉपुलेशन किसान है। Laldenga किसान के पुत्र थे। 1944 में हमारी आर्मी, नेशनल आर्मी में शामिल होते हैं, इंडियन आर्मी में हौलदार बनते हैं। क्या बनते हैं? इंडियन आर्मी में हौलदार होते हैं 1944 में। लेकिन उसके बाद में वो अपने इंडियन आर्मी से इस्तीफा देते हैं Laldenga साहब, और सिविल सर्विसेज ज्वाइन करके आइजोल में क्या बनते हैं? अकाउंटेंट सुपरवाइजर बनते हैं डिस्ट्रिक्ट में। अब इनका तो वर्णन है। दूसरा ये याद रखना कि Laldenga ही MNF के लीडर थे। Laldenga साहब ने ही Mizoram के अलग किया, Mizoram के फादर मान सकते हो आप। Mizoram के फर्स्ट मुख्यमंत्री भी Laldenga साहब ही थे। कब थे? 1986 से 1988 तक। आज जब आज Mizoram के सीएम कौन है? देखो हम क्या करते हैं ना, नॉर्थ ईस्ट में एक आदत है हमारे लोग नॉर्थ वालों की, चार पांच स्टेट के सीएम के नाम याद कर लेंगे, नॉर्थ ईस्ट के सीएम को कि हर स्टेट का सीएम नाम का नाम याद रखना चाहिए। तो आज कौन है Mizoram के सीएम? जोरामथांगा। कौन? जोरामथांगा, जोरामथांगा। ये कौन है? Mizoram के सीएम है। इनकी ये कौन सी पार्टी है? Mizoram national front. Laldenga की जो पार्टी थी उन्हीं के पार्टी के ये सीएम है। अब इनका जन्म होता है बता चुका, अब होता क्या है, उसी समय ये अपने सिविल के लिए आते हैं। कौन आते हैं? Laldenga साहब। ठीक है, mizo national front के बारे में बात कर। Laldenga साहब अपने आइजोल में एज ए सर्वेंट काम करते हैं, सिविल सर्वेंट। तो उन्हीं ने 1955 में मिजो कल्चरल सोसाइटी स्टैब्लिश करते हैं। कौन सी सोसाइटी स्टैब्लिश करते हैं? मिजो कल्चरल सोसाइटी एक गठन करते हैं, मिजो कल्चरल सोसाइटी का गठन करते हैं। अब इसमें मिजो कल्चरल सोसाइटी का मतलब क्या है कि जो Mizoram की ट्राइब्स है, मिजो लोग हैं, उनकी लैंग्वेज, उनकी भाषा, उनका कल्चर, सबको सजा के सबको बचा के रखना। ठीक है, अब उसकी सोसाइटी के गठन के सचिव कौन होते हैं? Laldenga साहब। अब वापिस आता हूं मैं, जो मातम आता है, मातम का मतलब जो चूहों वाला आता है, चूहों के फूल खुलते हैं, जब वो मातम आता है, फ्रंट, मोतम या मातम, तो आप मातम मान सकते हो, मोतम फ्रंट बोलते बोलते हैं। अब ये सचिव थे, उसी समय सरकार किसकी थी? अकाल पड़ता है 1960 में, चूहे पूरे की पूरी फसल खा जाते हैं Mizoram की। किसकी वजह से है? देखो कौन से चूहे, ये चूहे, कौन सा पेड़ है? मेलकोना बेसीफेरा। मेलकोना बेसीफेरा में फूल आते हैं, चूहे खाते हैं, प्रजनन शक्ति बढ़ती है। जब मेलकोना फूल खत्म होता है तो गांवों की तरफ बढ़ते हैं, फसलें खा जाते हैं। तो उन्नीस सौ एक साल बाद में 1960 तक वो गांवों की तरफ बढ़ते रहे, अकाल अकाल चारों तरफ। उस समय सरकार कौन?
पंडित नेहरू प्राइम मिनिस्टर थे, सरकार फेल होती है, स्टेट की सरकार और सेंटर की सरकार। तो उसी समय जो मिजो कल्चर सोसाइटी थी, उस मिजो कल्चर सोसाइटी का नाम Laldenga साहब ने बदल के क्या रख दिया, मोतम फ्रंट कर दिया। ठीक है, फिर वापिस पांच छह महीने बाद में उसका नाम कर दिया मिजो नेशनल फेमाइन फ्रंट कर, फ्रंट कर दिया। इन्होंने हर घर तक चावल पहुंचाया, हर घर तक जरूरत की चीजें पहुंचाई, लोगों को युवाओं को एक साथ लाया और ये इतने फेमस हो गए आंतरिक गांव में हर बंदा Mizoram में Laldenga के मिजो नेशनल फेमिन फ्रंट को सपोर्ट करने लग गए और हर बंदा Laldenga के साथ हो गए। अब उसी समय सरकार ने क्या की, यह असफलता थी सेंटर सरकार की और केंद्र सरकार, सेंटर सरकार और state सरकार की, यह असफलता थी पंडित नेहरू की, यह असफलता थी Mizoram के सीएम, कांग्रेस के सीएम की। अब उसी समय मिजो भाषा का भी विवाद खड़ा होता है, 1960 वाला भी पीछे बताया था मैंने, असमिया भाषा वाला। ठीक, अब ये जो फ्रंट था, जो ये सोसाइटी थी जो बना था, ठीक है, कौन, मिजो नेशनल फेमिन फ्रंट था। अब ये क्या बन गया, mizo national front बन गया। अब ये सशस्त्र वाला फ्रंट बना, क्या बना, mizo national front बना 22 अक्टूबर 1961 को। इन्होंने सबने हथियार उठा लिए, एक अलग से संगठन बना लिया। इन्होंने मिजो बहुल राज्य में कहा कि Mizoram को अलग राज्य बनाया जाए। सरकार से बात की, कहा कि सरकार हमारे साथ सौतेला व्यवहार कर रही है, कि असम की सरकार असमिया लैंग्वेज यूज कर रही है। जब हमारी तरफ अकाल आया तो हमें इग्नोर किया गया, हमारी तरफ देखा ये लोग नाराज थे, इनको मनाया जा सकता था। 1961 की बात कर रहा हूं मैं, प्राइम मिनिस्टर नेहरू की बात कर रहा हूं मैं। ठीक, अब ये मांग चलती रही, उन्नीस सौ सत्तासी Mizoram एक अलग राज्य बनता है। अब आगे चलते हैं, इसी कहानी देखो बात क्या है पूरी आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। अब Laldenga फेमस हो जाते हैं, Laldenga को पाकिस्तान और चाइना भी सपोर्ट करती है। ठीक है, Laldenga को भड़काया गया, Laldenga बॉर्डर पार पूर्वी पाकिस्तान, उसमें बांग्लादेश नहीं बना था, उन्नीस सौ छियासी, मैं 1961 की बात कर रहा हूं। Laldenga को हथियारों की सप्लाई मिलने लगी। ठीक है, चाइना भी साजिश में शामिल हो गया। म्यांमार से, म्यांमार और पूरी पाकिस्तान में अगर आर्मी अगर इन पे कार्रवाई भी करती भारतीय सेना वगैरह, तो ये म्यांमार वगैरह या पूर्वी पाकिस्तान मतलब बांग्लादेश में जाके छिप जाते। उसी समय उन्नीस सौ तिरसठ में एक बार Laldenga को गिरफ्तार भी किया जाता है। ठीक, लेकिन सबूतों के अभाव में छूट जाते हैं, मुकदमा नहीं चलता। उसी समय उन्नीस सौ पैंसठ में एक देश है पाकिस्तान, जैसे एक याद रखना पाकिस्तान का नाम याद रखना, मुझे एक चीज याद आती है, वो हमारी पूर्वजों की जमीन पे बैठा है। पाकिस्तानी लोगों को निकालना है वहां से। आज अगर इजराइल लड़ रहा है तो किसके लिए लड़ रहा है? यरूशलेम के लिए, होली लैंड का। हमारी होली लैंड कौन है? इंडिया भी है। हमारी होली लैंड गुरु नानक की जमीन, जन्मभूमि आज पाकिस्तान में है। हमारे वेद झेलम सिंध के तट पे लिखे हुए, हमारे वेदों की जमीन आज पाकिस्तान के अधीन है।
ठीक है, 1965 में उसको लताड़ा था, आज भी जरूरत आने वाले 40 50 उन्नीस सौ निन्यानवे में भी दिखाया था, हम नहीं करेंगे, हमारे पोते करेंगे, हमें हमारी जमीन चाहिए और हम लेंगे। पाकिस्तान का नाम याद, याद रखना कि तुम्हारी जमीन पे बैठे हैं वो, हमारे पूर्वजों की जमीन है, हमारे पूर्वजों की अस्थियां हैं उस जमीन में। आपसे क्वेश्चन करेंगे जब आप मर के जाओगे ना ऊपर कि क्या क्या करे क्या आया बेटा, जमीन दे दी ना दूसरों को। अरे उन्नीस सौ सैंतालीस में कुछ लोगों ने गलत डिसीजन लिए, उनकी सजा हमारे पूर्वजों की जमीन चली गई, वो जमीन हम वापस लेंगे। वक्त का यह है तकाजा, आप पढ़िए किसानों की सब पढ़ो, बेहतरीन बनाएंगे हम इंडिया को। अरे पाकिस्तान से एक दिन हमारी जमीन लेंगे, चाहे किसी वे पे लें, चाहे वो पाकिस्तान के लोग खाएं जाए, चाहे मरुस्थल में चले जाए, वो अरब में चले जाए, हमें कोई मतलब है, हमें हमारी जमीन चाहिए। अरे इसके लिए इतना पढ़ो, इतना मजबूत करो, बीटेक करो, हर जगह पढ़ो, बस एजुकेशन सोसाइटी में सबको आगे बढ़ो और एकदम स्ट्रांग बनाएंगे इंडिया को, और हमारी जमीन वापस लेंगे उस पाकिस्तान से। उन्नीस सौ पैंसठ में उसको हराया, इकहत्तर, उन्नीस सौ निन्यानवे उसको हर बार कांटे मारे हैं, लेकिन इस बार गजब की चोट देनी है और हमारी जमीन लेनी है, हमारे पूर्वजों की जमीन, वेदों की जमीन, हमारे ऋषि मुनियों की जमीन, हमारे पूर्वजों की जमीन, ठीक, गुरु नानक की धरती वापस लेनी है उनसे हमें, याद रखना ये चीज, भूलना मत। ठीक, भगत सिंह की जमीन। अब पाकिस्तान ने जैसे हमला किया तो lal bahadur shastri साहब ने टैंक पे चढ़ के उनको जवाब दे दिया। उसी समय Laldenga ने lal bahadur shastri साहब को एक मेमोरेंडम भेजा कि Mizoram है जो भारत के साथ कैसा संबंध रखना चाहता है, ये निर्भर हिंदुस्तान पे निर्भर करता है इसका निर्णय। मतलब एक दबाव बनाने का प्रयास किया गया था किन पे, lal bahadur shastri साहब के ऊपर। ठीक है, ये मेमोरेंडम किसने दिया, Laldenga ने दिया। उसी समय हमारे प्रिय यशस्वी प्राइम मिनिस्टर जिसने जय जवान जय किसान का नारा दिया था, lal bahadur shastri साहब ने। lal bahadur shastri साहब प्रधानमंत्री आवास में आप देखोगे तो खुद बेल से फसल भी बोते थे, किसानों से एकदम दिल से जुड़े हुए थे। हमारे lal bahadur shastri साहब का निधन ताशकंद में हो जाता। ताशकंद कहाँ है? उसमें रशिया में था, आज उज्बेकिस्तान की कैपिटल है ताशकंद। उज्बेकिस्तान वही जो अरल सी वाला है, याद रखना अरल सी, जिनमें दो नदियां जाती है, सरदरिया और आमुदरिया। उज्बेकिस्तान ताशकंद, ताशकंद का मतलब क्या है? पत्थरों का शहर। कौन सा शहर? पत्थरों वाला शहर। ताशकंद में हमारे प्राइम मिनिस्टर की, देखो जैसे ताशकंद फाइल एक मूवी है, वो भी देखना। अब एक प्राइम मिनिस्टर साहब के बारे में उनकी फैमिली के लोगों ने बोले, हमारे माने नहीं, हमारे बुजुर्ग प्राइम मिनिस्टर, हमारे पूर्वज प्राइम मिनिस्टर, कि उनका शरीर नीला था, क्या जांच नहीं होनी चाहिए कि उनका शरीर नीला क्यों था? तो 11 जनवरी 1966 को हमारे प्राइम मिनिस्टर का निधन होता है। कहाँ पे? ताशकंद में, रशिया में। अब जैसे उनका निधन होता है, उनके निधन के ज्यादा दिन नहीं होते हैं, 10 दिन निकालते ही Laldenga इंडोनेशिया के राष्ट्रपति को एक खत लिखते हैं। उस खत में क्या लिखते हैं कि अंग्रेजों के समय हम लोग आजादी की स्थिति में रहे, यहाँ पे राजनीतिक जागरूकता से उपजा राष्ट्रवादी परिपक्व हो चुका है, अब हमारे लोगों की एकमात्र इच्छा है अपना अलग देश बनाने की। अब Laldenga यहां तक क्यों पहुंचा? इसलिए पहुंचा कि उनको हर बार तुष्टिकरण किया जा रहा था।
ठीक, अब उसी समय आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि हमारे हिंदुस्तान में lal bahadur shastri की मृत्यु के बाद में, lal bahadur shastri का स्वर्गवास होने के बाद में हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर कौन बने 11 जनवरी के बाद में, तो आप लगाओगे इंदिरा गांधी। बिल्कुल नहीं लगाना है। उस समय थे होम मिनिस्टर कौन थे? गुलजारी लाल नंदा। आपसे कोई पूछे कौन थे गुलजारी लाल नंदा होम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर थे 1963 से 1966 के बीच में। ठीक, आपसे कोई पूछे होम मिनिस्टर कब से थे? 1963 से 1966 के बीच में होम मिनिस्टर थे। कौन थे? गुलजारी लाल नंदा साहब। गुलजारी लाल नंदा साहब क्या बनते हैं? कार्यवाहिक प्राइम मिनिस्टर बनते हैं 13 दिन के लिए। कितने दिन के लिए बनते हैं? 13 दिन के लिए। ये एक बार नेहरू की मृत्यु के समय भी कार्यवाहिक प्राइम मिनिस्टर बने थे। कौन? गुलजारी लाल नंदा। अब किस समय बने? स्वर्गीय श्री lal bahadur shastri की मृत्यु के बाद में प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। इनके 13 दिन के बाद में 24 जनवरी को इंदिरा गांधी शपथ लेती है। किसकी? प्राइम मिनिस्टर की। अब प्राइम मिनिस्टर की शपथ लेती है उससे पहले Laldenga खत लिख चुका है। इंदिरा गांधी के सामने जैसी एक अलग ही चुनौती थी और उस समय होम मिनिस्टर थे गुलजारी लाल नंदा साहब। चुनौती ये कि Laldenga ने एक ऑपरेशन शुरू किया था, operation jericho. क्या नाम था? Operation jericho. Jericho operation का मतलब यह था कि जितने भी Mizoram में भारतीय सशस्त्र बल है उनको बाहर निकालना। Mizoram में आइजोल में छावनियों पे हमला किया गया, हथियार लूटे गए, हर छावनी पे हमला किया गया। किसमें? operation jericho में। किसने? MNF ने। MNF क्या है? mizo national front ने हमला किया। अब उसी हमले की जवाबदारी कार्रवाई में 5 मार्च 1966 को भारतीय वायुसेना के 4 विमानों ने 9 दिन तक कंटिन्यू बमबारी की। अब ये बमबारी 13 मार्च तक बमबारी चलती रही। इसी बमबारी के नाम पे याद पे आज भी Mizoram में 5 मार्च 1966 को, ये देखो अभी लेटेस्ट फोटो है, ये जोरम नी डे मनाया जाता है। जोरम नी डे कब मनाया जाता है? पूछे जोरम नी का मतलब क्या है? जेरिको मैं बता चुका हूं, जोरम नी आज भी मनाया जाता है। यहाँ पे 5 मार्च 2019 का ये डेट है, हैं? और होम मिनिस्टर है ये Mizoram के। जोरम नी डे मनाया जाता है। पूछे जोरम नी डे क्यों मनाया जाता है? कि 5 मार्च को बम गिराया जाता है आइजोल पे। किस लिए? कि जितने भी जो, अ, mizo national front के लोग हैं वो मारे जाएंगे। क्या सिविलियनों के बारे में सोचा गया? इथिक्स कहाँ पे गया? क्या उस समय सोचा गया? फिर तो आज जो हिंदुस्तान में पाकिस्तान के संपत्ति रखने वाले लोग हैं उनके घरों पे बम गिराए जाए, फिर ऐसा तो नहीं हो रहा ना। सोचना पड़ता है हर जगह। वो हमारे लोग थे, उन पे बम गिराए गए और उस डे को जोरम नी के नाम से जाना जाता है। उस डे को क्या बोलते हैं? पूछे जोरम नी का मतलब क्या है? 5 मार्च को जब बम गिराए गए। आज भी इस डे को याद किया जाता है Mizoram, इस काले डे को, ब्लैक डे को याद करते हैं। अब उन्नीस सौ छियासठ के बाद में, एक साल के बाद में सरकार ने Mizoram के लगभग 516 गांवों को खत्म किया, उजाड़ दिया गांवों को ही, Mizoram के गांवों को इंदिरा गांधी सरकार ने गांवों को उजाड़ के गांवों को मेन रोड पे लाके बसा दिया। क्या यह तानाशाही नहीं थी? आज आपके गांव से याद करो, कोई सरकार या कोई मुनायदा आकर आपको आपका गांव उजाड़ दे, आपको कितना बुरा लगेगा, आपके पूर्वजों की जमीन उजाड़ दे। उस समय उन्नीस सौ सड़सठ में इंदिरा गांधी की सरकार ने सारे गांवों को सड़कों पे लाके बसा दिया, इसलिए कि उन पर नजर रखी जाए। ये आंकड़े मेरे नहीं है, ये दैनिक भास्कर के हैं, पहली बात। दूसरा इंडियन एक्सप्रेस के हैं। और अब ये कंट्रोवर्सी और चल रही है कि जो ये प्लेन में जो बम गिराए गए थे, चार जो प्लेन गए थे, कंट्रोवर्सी है इसमें मैं एक्सप्लेन, इंडियन एक्सप्रेस में भी आ रखा है, विकिपीडिया पर भी मिलेगा, दैनिक भास्कर में भी है कि जो बम गिराने वालों में दो कांग्रेस के नेता भी थे, नाम नहीं लूंगा, दो कांग्रेस के नेता भी थे जो उस समय पायलट थे। तो ये न्यूज़पेपर में है, ये कंट्रोवर्सी पता नहीं वो थे या नहीं थे, लेकिन न्यूज़पेपर में तो ये लिखा हुआ है। ठीक, अब आगे चलते हैं। ठीक, गांव को बसा। अब उसी समय फिर भी सॉल्यूशन नहीं लिखा, MNF कंटिन्यू संघर्ष करता रहा। कौन? Mizo National Front. Mizo National Front क्या कर रहा है? कंटिन्यू सरकार के साथ संघर्ष चल रहा है, Laldenga नेतृत्व कर रहा है। अब Mizoram की समस्या का सॉल्यूशन निकालने के लिए इंदिरा गांधी सरकार उन्नीस सौ इकहत्तर में एक एक्ट लेके आती है। नॉर्थ, एन का मतलब नॉर्थ, ई का मतलब ईस्टर्न एरिया। ऑर्गेनाइजेशन करते हैं किसी चीज को ऑर्गेनाइज करना, रीऑर्गेनाइज मतलब वापस से ऑर्गेनाइज करना, रीऑर्गेनाइजेशन, रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट उन्नीस सौ इकहत्तर। इस एक्ट के तहत Mizoram को केंद्र शासित प्रदेश बनाया जाता है। किसको? Mizoram को क्या बनाया जाता है? असम से अलग कर दिया जाता है। असम से Mizoram को अलग करके क्या बनाया जाता है? यूटी। कब? उन्नीस सौ इकहत्तर में, इकहत्तर के एक्ट से, तो मतलब उन्नीस सौ बहत्तर में क्या बनाया जाता है? यूटी, यूनियन टेरिटरी। किसको बनाया जाता है? Mizoram को। और जो अरुणाचल प्रदेश था, जो पहले नेफा था, ने? नेफा का मतलब north east frontier area, Arunachal Pradesh में थोड़ा पहले एरिया नेफा था, ठीक है। इस नेफा को बदल के अरुणाचल प्रदेश को भी क्या बना दिया है? यूटी। कब? उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर के एक्ट से, रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट से। तो असम को, जो आज असम का शेप है उसमें देखना आप, नागालैंड उन्नीस सौ तिरसठ में अलग हो गया था, अलग होकर एक राज्य बन गया था नागालैंड। मेघालय को भी उन्नीस सौ बहत्तर में क्या बना दिया जाता है? राज्य बना दिया जाता है। ये क्या बनता है? ये राज्य बनता है, स्टेट। ठीक है, मणिपुर क्या बनता है? मणिपुर उन्नीस सौ बहत्तर में क्या बनता है? उन्नीस सौ छप्पन से क्या था? यूटी था। अब क्या बनता है मणिपुर? मणिपुर और त्रिपुरा को क्या बना देते हैं? राज्य। ये क्या बनते हैं? स्टेट। तो दो दो बनती है यूटी और तीन बन जाती है स्टेट, और नागालैंड पहले से ही बन जाती है। तो आज का शेप उन्नीस सौ इकहत्तर में दे दिया जाता है। आपसे कोई पूछे तो ये चीज याद रखना, ठीक है। अब एग्जाम में पूछ दो, मैं थोड़ा सा शॉर्ट यहाँ पे लिख दिया है, नोट्स जो बोल रहा हूं वो यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो क्या लिखा हुआ है, भारत सरकार में किसी भी राज्य की सीमाओं को बदलने की क्या असीम शक्ति है? असीम शक्ति है। तो कौन से आर्टिकल के तहत असीम शक्ति है भाई? कौन से आर्टिकल के तहत भारत सरकार को किसी भी राज्य की सीमा बदलने का पावर है? आर्टिकल दो, तीन या चार? तो आप किसी राज्य की सीमा बदलने का अधिकार आर्टिकल तीन। अगर भारत से अगर हमें पाकिस्तान को वापस छीनना है तो हम कौन से आर्टिकल के तहत छीनेंगे हम लोग? आर्टिकल दो के तहत। और छीनेंगे एक दिन, वो हमारी लैंड है, हमारी जमीन है, वो उनकी ना है, हमारे पूर्वजों की जमीन है वो। अरे हमारा है कि जब इजराइल को लोग कहते हैं पढ़े लिखे लोग, अरे इजराइल से कोई पढ़ा लिखा हो सकता है साइंस टेक में, वो लड़ रहे हैं अपनी होली लैंड के लिए, तो हमारी होली लैंड है वो। और हिंदुस्तान ये भी हमारी होली लैंड है, वो हमारे पूर्वजों की लैंड थी, जमीन थी वो हमारी, वेदों की जमीन, भगत सिंह की जमीन, गुरु नानक की जमीन। गुरु नानक का आज भी अब आप देखो जन्मस्थली पाकिस्तान में कैसे बंटवारे के समय दे दी इन लोगों ने, क्या आंख बांध के बंटवारा किया था इन लोगों ने? इन लोगों ने बंटवारा दिल्ली के अयासी या दिल्ली के महलों में बैठ के किया थी, उन्होंने देखा भी नहीं कौन सा एरिया जा रहा है, हमारी भावनाएं। गुरु नानक साहब की जमीन है, वहां पड़ी है हमारी पूर्वजों की जमीन, क्या हमें वो नहीं छीननी चाहिए? लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए पाकिस्तान से? लेंगे आर्टिकल दो के तहत। जब आप लेंगे जमीन तो किस किस आर्टिकल के तहत शामिल होगी? वो आर्टिकल दो के तहत शामिल होगी, ठीक। लेकिन हम किसी राज्य से सपोज करो, अब असम से ये राज्य अलग किए गए, यूटी बनाएगी, तो कौन से आर्टिकल के तहत बनाएगी? आर्टिकल तीन। तो यहां पे मैंने क्या लिखा, भारत सरकार जिसके पास किसी राज्य की सीमा बदलने की असीम ताकत है, तो कौन से आर्टिकल के तहत ताकत है? आर्टिकल तीन के तहत। क्या कर सकता है भारत सरकार, मतलब पार्लियामेंट। कौन करेगा? पार्लियामेंट। वो किसी भी राज्य की क्या कर सकता है? सीमा को बढ़ा सकता है, कम कर सकता है, बाउंड्री को अदर दो दो स्टेटों के साथ बाउंड्री को मर्ज कर सकता है, राज्य का नाम भी चेंज कर सकता है, ठीक है। दो राज्यों को थोड़ा थोड़ा डिस्ट्रिक्ट लेके एक अलग राज्य भी बना सकता है। कौन कर सकता है? पार्लियामेंट। और ये कौन सा आर्टिकल के तहत अमेंडमेंट होगा? तीन सौ अड़सठ नहीं, आर्टिकल चार के अनुसार ये अमेंडमेंट माना जाएगा। तो हमने सिक्किम लिया था, वो कौन से आर्टिकल के तहत? आर्टिकल दो, क्यों हिंदुस्तान के बाहर से लिया गया है। आर्टिकल तीन जो हिंदुस्तान के अंदर है। अगर आज सिक्किम में कुछ बदलाव करते हैं तो आर्टिकल तीन के तहत माना जाएगा, क्यों हमारा पार्ट है वो, ठीक, वो हमारी जमीन है। तो आपसे कोई पूछे ये सिक्किम को कब लिया था? थर्टी फाइव कौन सा अमेंडमेंट लिया था ना उन्नीस सौ बहत्तर में, आर्टिकल दो ए।
टू ए, ठीक है। अरे पिछहत्तर में वो अपना शामिल हो गया था एसोसिएट विद यूनियन टेरिटरी में। अब एक छोटी सी चीज याद रखना, आर्टिकल तीन के तहत पार्लियामेंट किसी भी राज्य की सीमा बदल सकता है, किसी भी राज्य का नाम बदल सकता है, किसी राज्य का एरिया बढ़ा सकता है, कम कर सकता है, ये पावर है। लेकिन उन्नीस सौ पचपन से पहले ये पावर पार्लियामेंट उस राज्य से पूछता भी नहीं था, लेकिन अब अमेंडमेंट किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन का पांचवा अमेंडमेंट। कौन सा अमेंडमेंट? पांचवा अमेंडमेंट उन्नीस सौ पचपन में नेहरू करते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू अमेंडमेंट करते हैं कि अगर किसी राज्य की सीमा बदली जाती है तो उस बिल का प्रपोजल प्रेसिडेंट के साथ रिकमेंडेशन क्या होगा। देखो, provide bill proposal be introduction either house of the parliament except on the recommendation of the president का क्या होगा, रिकमेंडेशन होगा। दूसरा, जिस राज्य से की सीमा बदली जा रही है उस राज्य से क्या होगा, उस राज्य को इन्फॉर्म किया जाएगा। दूसरा, उस राज्य की क्या इच्छा है वो भी जानने का bill affect the area boundary, देखो refer to the president state to express view of, कि उसका राज्य का क्या व्यू है उसके ऊपर। अब वो एक्सप्रेस ऑफ व्यू के टाइम पीरियड प्रेसिडेंट तय करेंगे, उस टाइम पीरियड को जाना जाएगा, लेकिन केवल स्टेट के लिए। अगर दिल्ली, पुडुचेरी, अगर यूटी की सीमा बदली जाती है तो उसमें वहां के प्रेसिडेंट, सॉरी वहां के लेजिस्लेटिव असेंबली का व्यू जानना जरूरी नहीं है, केवल राज्य के लिए जरूरी है, ये याद रखना, ठीक है। आर्टिकल तीन कॉन्स्टिट्यूशन में वापस आना चाहूंगा, ठीक है, Mizoram के ऊपर आना चाह रहा हूं। तो Mizoram का नाम बदल दिया, ठीक है, Mizoram को असम से अलग कर दिया गया और Mizoram को क्या बना दिया गया, यूटी बना दिया, यूनियन टेरिटरी बना दिया गया इसके तहत। अब आगे चलते हैं। अब कंटिन्यू उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सत्तासी तक स्ट्रगल चलता रहा, आपस में Laldenga, इधर MNF, mizo national front और इधर भारतीय आर्मी के साथ। लेकिन लास्ट में एक अकॉर्ड होता है, मतलब शांति समझौता होता है। किन के साथ? ये Laldenga है, कौन है? ये Laldenga साहब है और आर डी प्रधान साहब है। आर डी प्रधान साहब होम सेक्रेटरी थे, आर डी प्रधान साहब और ये चीफ सेक्रेटरी। आर डी प्रधान साहब Laldenga साहब के साथ प्राइम मिनिस्टर श्री rajiv gandhi के समय, ये rajiv gandhi है और ये उनकी वाइफ sonia gandhi Mizoram में सड़क पे प्रदर्शन कर रहे हैं। तो उस समय मिजो एकॉर्ड होता है, तो मिजो एकॉर्ड में शांति समझौता होता है। वो डेट थी तीस जून उन्नीस सौ छियासी को। कब होता है? तीस जून उन्नीस सौ छियासी को। तो अब Mizoram में हर साल तीस जून को एक डे मनाया जाता है। डे का नाम है रेमना नी। रेमना नी का मतलब शांति का दिन। कौन सा दिन? Day of peace, day of peace, समझ गए? अब देखो जोरमथांगा, जोरमथांगा की पिक दिख रही है आपको, ठीक है। अब देखो ग्यारह बजे का टाइम है, तीस जून का टाइम है, ये डे मनाया जा रहा है रेमना नी। तो सोचो कि Mizoram के लिए कितना इंपॉर्टेंट दिन है ये, ठीक है। आपसे पूछे रेमना डे नी क्या है, ठीक है, operation jericho का है, हैं? Operation jericho क्या था? देखो मैंने बताया operation jericho, आपको कोई पूछे operation jericho है, किसने शुरू किया था? Laldenga ने शुरू किया था। किसके ऊपर किया? भारतीय आर्मी को, बटालियन को बाहर निकालने के लिए। फिर जोरम नी बनाया गया था कि जोरम नी का मतलब क्या था कि जब पाँच जून को, सॉरी पाँच मार्च को जो हमला किया था उसकी यादाश्त में हर साल जोरम नी मनाया जाता है कि हम पे हमला हुआ। वो जोरम नी था। और ये कौन सा है? देखो आओ, रेमना नी। तो जोरम नी और रेमना नी का आप कंफ्यूजन याद रखोगे। एग्जाम दे दी रेमना नी क्या और जोरम नी क्या है, दोनों का ध्यान रखना। इसी खुशी में मनाया गया। अब इस एकॉर्ड में क्या हुआ, शांति समझौता में, में क्या बातें हुई? तो mizo peace accord हुआ, उसके अंदर तीन मेन डिमांड थी, तीन मुख्य मुख्य। MNF mizo national front ने Laldenga ने पहले डिमांड रखी कि जितने भी क्राइम के जो चार्जेस लगे हैं MNF के कार्यकर्ताओं पे वो खत्म करो, भारत सरकार ने माना। अब ये नहीं कि पूरी बातें ही मान ली। देखो इनकी दूसरी मांग थी कि भारत का अगर हमारा इंडियन पार्लियामेंट कोई भी अगर कानून बनाता है तो वो कानून Mizoram के तो Mizoram असेंबली स्टेट गवर्नमेंट से क्या होना चाहिए, अप्रूव्ड होने चाहिए सारे कानून। लेकिन भारत सरकार ने ये पूरे नहीं माने, आधे माने। बात करेंगे अभी इसके ऊपर, आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर जी, ठीक। लेकिन तीसरी डिमांड क्या थी कि Mizoram को सेपरेट स्टेट माना जाए, ये डिमांड मानी गई। एंड गिव ए यूनिवर्सिटी, ये भी है। एंड द हाई कोर्ट, क्या Mizoram को अलग हाई कोर्ट है? नहीं, आज भी Mizoram का high court Guwahati branch bench में असम में है। कहां पे है? असम में। पहले सारे नॉर्थ स्टेट का 2013 से पहले सारे नॉर्थ स्टेट्स का, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट सेवन स्टेट्स का हाई कोर्ट कहां था? गुवाहाटी। लेकिन 2013 में तीन राज्यों का, किन किन का? 2013 में तीन राज्यों का, मैं एमएमएम करता हूं, मतलब मेघालय और मणिपुर, इनका अलग हाई कोर्ट है, मेघालय का अलग है और मणिपुर का अलग है। किसका? मेघालय और मणिपुर का अलग है और एक त्रिपुरा का अलग हाई कोर्ट कर दिया। कब? 2013 से। तो मेरे को ये बताओ टोटल हाई कोर्ट कितने हैं हिंदुस्तान में भी? टोटल हाई कोर्ट है हिंदुस्तान में 2013 के अमेंडमेंट के बाद में 25। तो स्टेट कितने हैं? 28 हैं। कितने राज्य हैं? 28। और यूटी कितनी है? 8 यूटी है अपने यूनियन टेरिटरीज है। अब तो कितने हाई कोर्ट हो गए? 25 हाई कोर्ट है। अब 25 हाई कोर्ट में से 2013 में ये तीन अलग कर दिए, तो Mizoram का आज कहां पे वापस? असम में है ना, गुवाहाटी में। तो आपसे कोई पूछे कि गुवाहाटी में किन किन का हाई कोर्ट आता है, तो आप बताओगे अरुणाचल प्रदेश का हाई कोर्ट कहां पे है? असम में ही है। Mizoram का कहां पे है? असम में है। नागालैंड का कहां पे है? असम में है, ठीक है, और असम का खुद का है ही है, ठीक, समझ गए। और प्रत्येक राज्य का, अब इन तीन राज्यों को छोड़कर प्रत्येक राज्य का अपना अपना हाई कोर्ट है। तो पच्चीस, पच्चीस तीन अट्ठाईस। अब हाई कोर्ट बोला तो कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से पार्ट में हाई कोर्ट?
पार्ट छह, कौन से पार्ट में? आपसे एग्जाम पूछता है कि हाई कोर्ट किसमें? पार्ट छह में। चैप्टर कौन सा है? चैप्टर पांच है। आर्टिकल के कौन से कहां से शुरू होता है? आर्टिकल 214 से लेके आर्टिकल 231। वैसे 232 तक था, लेकिन 232 को हटा दिया। अगर आपसे पूछे तो हाईकोर्ट नहीं है ना आज Mizoram के पास खुद का, गुवाहाटी उनकी हाईकोर्ट है। ठीक, अब ये मैंने बोला कि इंडियन पार्लियामेंट जो जो भी कानून बनाएगा वो Mizoram के स्टेट अप्रूव करेगा। इसके लिए भी सरकार ने आधा माना, इसके लिए आर्टिकल जोड़ा गया तीन सौ इकहत्तर जी। क्या जोड़ा गया? ये तीन सौ इकहत्तर जी स्पेशल प्रोविजन है Mizoram के लिए। क्या स्पेशल प्रोविजन है, पहले ये बात मानो। तीन सौ इकहत्तर जी लिखा तो आपके दिमाग में यह भी आना चाहिए कि तीन सौ इकहत्तर कब आया था। एक आर्टिकल है ना तीन सौ इकहत्तर है, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशन का सातवां संविधान संशोधन अधिनियम से जोड़ा गया था उन्नीस सौ पचपन के आसपास। सातवां संविधान अधिनियम कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट तीन सौ इकहत्तर जोड़ा गया था। गुजरात का, कच्छ और सौराष्ट्र और महाराष्ट्र का मराठवाड़ा और विदर्भ लैंड के लिए अलग से सेपरेट बोर्ड बनेगा, जिसमें तकनीकी शिक्षा वगैरह, वो एरिया पिछड़े हुए, जैसे महाराष्ट्र का देश, देश वाला जो एरिया है वो बहुत ही डेवलप एरिया, पुणे वाला एरिया उसको देश बोलते हैं, खानदेश जो ऊपर का एरिया है, कोंकण तट है, मराठवाड़ा और विदर्भ से बहुत ज्यादा डेवलप है, उसके लिए आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर है, तीन सौ इकहत्तर, थ्री सेवेंटी वन। लेकिन थ्री सेवेंटी वन जी ये किसके लिए है आपसे पूछे तो क्या बोलोगे? ये Mizoram के लिए है। और ये कब आया था? है, जब Mizoram को राज्य बनाया गया था। तो आप क्या बोलोगे? तीन सौ इकहत्तर जी कब आया था? उन्नीस सौ छियासी में आया था। और इसके अंदर क्या है? ठीक है, उन्नीस सौ छियासी में तिरपनवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत इसमें यह क्या क्या प्रोविजन है कि अगर भारत सरकार को ऐसा कानून बनाती है जिससे मिजो जाति की रेस रीजनल कोई धार्मिक प्रथा है अगर वो प्रभावित होती है तो वो कानून को वो कानून अप्लाई नहीं होगा। पहले मिजो के असेंबली में जाएगा। मिजो के जितने भी कानून है कस्टमरी वो सारे के सारे मिजो फॉलो करेगा। क्रिमिनल और जस्टिस केस वगैरह भी है, सिविल वगैरह, वो भी मिजो के ही अनुसार बढ़ने चाहिए। दूसरा, जमीन का या फिर उत्तराधिकारी का जो भी लो मिजो फॉलो करते हैं, अपना लो है खुद का, उनका ट्राइब्स का, वो ही फॉलो होगा, ना कि भारत सरकार का फॉलो होगा। तो पहले अमेंडमेंट करवाना होगा। और दूसरा, मिजो रेट जो मिजो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसकी सीट कितनी होगी? चालीस। मैंने बोला इसमें स्पेशल क्या है, इसमें स्पेशल क्या है? चालीस सीटें नहीं, स्पेशल है आर्टिकल एक सौ सत्तर, अपने संविधान का आर्टिकल एक सौ सत्तर क्या कहता है आर्टिकल एक सौ सत्तर? कि विधानमंडल होंगे हिंदुस्तान में, लेकिन एक शर्त है, उन विधानमंडलों के सदस्यों की संख्या पांच सौ से ज्यादा नहीं होगी, ठीक, और साठ से कम नहीं होगी। तो यहां पे Mizoram तो चालीस है ना, तो इसके लिए स्पेशल प्रोविजन नहीं है, है ना। तो Mizoram में कितनी सीट है? चालीस। इसके तहत आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर जी, वरना कम से आपसे पूछे कि विधानमंडलों की सदस्य संख्या मिनिमम कितनी होनी चाहिए, तो आप उत्तर लिखोगे साठ।
अगर Mizoram का पूछे तो क्या क्या लिखना है? चालीस। और आज Mizoram में चालीस सीटें हैं, उन चालीस सीटों में MNF पार्टी है, मिजो नेशनल पार्टी है, जिसको शायद सत्ताईस सीटें मिली हुई है, उनकी सरकार आज भी है। जोरम थांगा, जोराम थांगा वहां के सीएम है Mizoram के। अब ये आपको पूछे तो आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर जी किसका है? Mizoram के लिए। अब मैं थोड़ा सा ये आपको बताना चाहता हूं भाई, आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर तो याद कर लिया, तो आप बताओ तीन सौ थ्री सेवेंटी वन ये कब जोड़ा गया? मैंने बताया सातवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट उन्नीस सौ पचपन उन्नीस सौ छप्पन में आता है, सातवां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत। कौन सी है मतलब कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट स्पेशल प्रोविजन है किसके लिए? महाराष्ट्र और गुजरात के लिए, विदर्भ और मराठवाड़ा लैंड और सौराष्ट्र और कच्छ। जाके देखना क्यों है स्पेशल बोर्ड, क्यों है तकनीकी एजुकेशन के लिए, रोजगार के। दूसरा तीन सौ इकहत्तर ए क्यों जोड़ा गया? उन्नीस सौ तिरसठ में जब नागालैंड असम से अलग होता है, अलग राज्य बनता है, तब नागालैंड के लिए यह अलग बनता है। इसमें नागालैंड का एक डिस्ट्रिक्ट है तयांग सांग डिस्ट्रिक्ट। कौन सा डिस्ट्रिक्ट? तयांग सांग डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग प्रोविजन है कि वहां का प्रशासन गवर्नर के थ्रू होगा। दूसरा, नागा जनजातियों की जितनी भी धार्मिक रीति रिवाज है, उनके उत्तराधिकारी नियम है, सब कुछ भारत सरकार के जो हमारे नियम है इनसे अलग है। तो कहते हैं कॉमन सिविल कोड का आप यहां अपवाद पा सकते हो कि कॉमन यहां के लिए कानून अलग है, मैरिज वगैरह का कानून अलग है नागालैंड में, हमारे लिए अलग है। तो कॉमन सिविल कोड आता है तो इनका कानूनी बदला, मतलब आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर ए में भी क्या होगा? बदलाव होगा। समझ रहे हो? अब आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर बी कब आया? अब देखो तीन सौ इकहत्तर जब नागालैंड अगर अलग हुआ उन्नीस सौ तिरसठ में, तो असम में भी तीन ऐसे पार्ट है जहां पे वो ट्राइब है। अब देखो आर्टिकल छठी अनुसूची है, छठवां शेड्यूल, उसमें पेरा पेरा आएगा बीस, उसका सेक्शन है ए, उस ए सेक्शन में तीन चीजें लिखी हुई है। सिक्स शेड्यूल में क्या लिखा हुआ है? कच्छ, उत्तरी कछार भूमि। कौन सा लिखा हुआ है? उत्तरी कछार भूमि, उत्तरी कछार भूमि ऑटोनॉमस बॉडी है ना, उत्तरी कछार भूमि, बोडोलैंड, बोडोलैंड टेरिटोरियल डिस्ट्रिक्ट, ठीक। उसके साथ उत्तरी कछार और कार्बी लोंग, कार्बी लोंग, ठीक। अब इन डिस्ट्रिक्ट में क्या बताया गया कि इन डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग से क्या है प्रोविजन है, कौन से शेड्यूल में? शेड्यूल छह में। तो तीन सौ इकहत्तर बी अलग से जोड़ा गया। कब? संविधान में आपसे पूछे तीन सौ इकहत्तर बी जोड़ा गया सेपरेट किसके लिए? असम के लिए। अब आपसे पूछे तो इसका जवाब दे दोगे तीन सौ इकहत्तर जोड़ा गया, और आपसे पूछे कब जोड़ा गया? उन्नीस सौ उनसत्तर के आसपास, ठीक। अब आता है तीन सौ इकहत्तर सी। जब सारी की सारी चीजें।
उसी समय मणिपुर के लिए ये आता है। क्यों आता है मणिपुर के लिए? कि मणिपुर के जो पहाड़ी एरिया वाले हैं, जहाँ पे कुकी और नागा रहते हैं, उनके लिए स्पेशल प्रोविजन है। कौन से आर्टिकल के तहत? आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर सी के तहत। बता दोगे आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर सी किन के लिए? मणिपुर के लिए। और ये कब जोड़ा जाता है? उन्नीस सौ इकहत्तर में जोड़ा जाता है। क्रम है ना इन सबका। अब आगे चलो, नॉर्थ ईस्ट के हर स्टेट के लिए एक एक प्रोविजन स्पेशल, जैसे आर्टिकल डी, डी और ई, देखो डी और ई याद रखना, दोनों एक ही राज्य के लिए। किसके लिए? आंध्र प्रदेश के लिए। ये क्या है? आंध्र प्रदेश के लिए स्पेशल प्रोविजन है रायलसीमा वाला। और पढ़ेंगे कि वहां के एरिया को, जैसे राजस्थान में आप देखोगे TSP area, non TSP area, वहां पर भी जो जिस एरिया से लोग बहुत ही बैकवर्ड एरिया में, उनके लिए अलग से रिजर्वेशन होगा, उनके लिए अलग से एजुकेशन, अलग से वैकेंसी होगी। उसी तरह आंध्र प्रदेश में एक यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश होगी तीन सौ इकहत्तर ई। अब तीन सौ इकहत्तर एफ, अब ये किसके लिए? आपसे कोई पूछे, सिक्किम के लिए, कि सिक्किम को जब साथ जोड़ा, अब सिक्किम के लिए इसमें क्या, देखो एक चीज और है, मैं वापस आता हूं आर्टिकल 170 पे। आर्टिकल 170 क्या कहता है? 170 क्या कहता है भाई? क्या बोलता है कि लेजिस्लेटिव असेंबली में ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम कितनी सीट हो सकती है? 500, और कम से कम कितनी होनी चाहिए? मिनिमम 60। लेकिन आज आप देखोगे तो सिक्किम में कितनी सीटें हैं? सिक्किम में सीटें कितनी है लेजिस्लेटिव असेंबली की? 32 है। तो ये तो इसका आर्टिकल 170 का उल्लंघन है, लेकिन उसके लिए स्पेशल प्रोविजन है। स्पेशल प्रोविजन में लिखा है कि सिक्किम के लिए 30 लेजिस्लेटिव असेंबली सीट हो सकती है। कितनी हो सकती है? कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी लिखी हुई है? 30 कम से कम, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में कितनी है? 32। अब इसी के साथ तीन सौ इकहत्तर एच यह आता है अरुणाचल प्रदेश के लिए। उन्नीस सौ छियासी में पचपनवां संविधान संशोधन अधिनियम, तो पचपनवां संविधान संशोधन अधिनियम में दो चीजें जोड़ी जाती है, तीन सौ इकहत्तर एच, तीन सौ इकहत्तर जी। तीन सौ इकहत्तर जी के अंदर कौन है? Mizoram. और Mizoram और अरुणाचल प्रदेश दोनों एक साथ ही क्या बनते हैं? राज्य बनते हैं, एक साथ ही यूटी बनते हैं। उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ छियासी के कानून उन्नीस सौ सत्तासी में एक साथ राज्य बनते हैं, एक साथ ही दोनों के लिए तीन सौ इकहत्तर एच, एक साथ ही दोनों के लिए क्या जोड़ा जाता है? कानून स्पेशल प्रोविजन जोड़ा जाता है। तो तीन सौ इकहत्तर एच किसका है? अरुणाचल प्रदेश का। और Mizoram के लिए तीन सौ इकहत्तर जी, देखो मैंने भी पिछले बार करा चुका हूं, ये रहा तीन सौ इकहत्तर जी, ठीक। अब Mizoram में तीन सौ, अब आगे चलते हैं। अब एक आता है special provision for state of Goa. अब गोवा का नाम याद आती, सीधा याद रखना, उन्नीस सौ उन्नीस सौ इकसठ उन्नीस दिसंबर को। राम मनोहर लोहिया साहब को मत भूलना।
राम मनोहर लोहिया साहब ने बहुत यहाँ पे लीडरशिप की और पुर्तगालियों से हमको गोवा दिलाया भी, तो भारत सरकार का ऑपरेशन भी याद रखना, ऑपरेशन विजय वगैरह उनके समय क्या हुआ था। तो उन्नीस सौ तीन सौ इकहत्तर आई किसके लिए स्पेशल प्रोविजन है? गोवा के लिए। गोवा के लिए स्पेशल प्रोविजन क्या है? आज गोवा में सीटें कितनी है? चालीस। लोक लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट कितनी है गोवा में? चालीस। जबकि एक सौ इकहत्तर, एक सौ सत्तर के तहत कितनी होनी चाहिए? कम से कम साठ होनी चाहिए। ये ब्रीच कर रहा है इसको भी, इसके लिए कितनी है कॉन्स्टिट्यूशन में? तीस लिखी हुई है। कितनी लिखी हुई है गोवा के लिए? तीस, जबकि अभी है कितनी? चालीस। प्रेजेंट टाइम में कितनी? चालीस। इन्हीं राज्यों की साठ से कम है, तीन राज्य में बता चुका हूं। तीन सौ इकहत्तर जे ये जोड़ा जाता है कर्नाटक और आंध्र प्रदेश का एरिया है, ये दो हज़ार बारह में जोड़ा गया था स्पेशल प्रोविजन दो हज़ार बारह में आर्टिकल उन्नीस सौ नाइनटीन एट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट सी है। ठीक, अब आपसे पूछा कि गोवा राज्य कब बना, यह भी उन्नीस सौ सत्तासी में बना। तीन राज्य एक साथ बने, Mizoram, अरुणाचल प्रदेश और गोवा, और तीनों के एक साथ ही आर्टिकल जुड़े एच जी आई। ठीक, तो आप इसका जवाब दे दोगे। और जे किसके लिए है? कर्नाटक और हैदराबाद वाला एरिया। तो इसी के साथ आप समझ जाओगे। और इसी के साथ सारा बयान राम राम। देखो कोई चीज मेरे को किसी को बुरी लगी हो उसके लिए माफी, पाकिस्तान समर्थकों के लिए कोई माफी नहीं। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।